एक यूट्यूबर के लिए सबसे बड़ी चीज़ यही होती है कि अपनी वीडियो के अंदर वो कोई भी थर्ड एप्लीकेशन या थर्ड वेबसाइट की वीडियो ऐड कर रहा है तो वो नॉन कॉपीराइट होनी चाहिए, क्योंकि अगर उस पर कोई भी कॉपीराइट आ जाता है तो क्लेम आपके पास आएगा, जिसकी वजह से आपका मोनेटाइजेशन कम हो जाएगा, बंद भी हो सकता है, अर्निंग भी नहीं होगी आपकी। ऐसे ही एक यूट्यूबर बचता है इन वीडियो से जो कॉपीराइट होती है। अगर मैं कहूं कि आपको अब नॉन कॉपीराइट वीडियोस हर जगह मिल जाएंगी और हर जगह में से दो ऐसी जगह है जो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो कैसा रहेगा? आज मैं आपको यही बताने वाला हूं। टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें दोस्तों। और किसी भी पर्सनल इंफॉर्मेशन के लिए यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आ जाओ, रेगुलर अपडेट आपको यहीं पर मिलती है एवरीडे। लिंक डिस्क्रिप्शन में उठाकर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि रोज सुबह दस बजे इंस्टाग्राम पर लाइव भी आते हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अपने उन YouTube community के लिए, उन सभी क्रिएटर्स के लिए जो कोई भी वीडियोस डाउनलोड करके अपनी वीडियो में ऐड करने से पहले यही सोचता है कि भैया इस पर कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आना चाहिए। अब आप ये समझो कि आप कोई भी वीडियो कहाँ से निकालते हो। हो सकता है आप YouTube से निकालते हो, हो सकता है आप किसी वेबसाइट से निकालते हो। आज मैं आपको दो चीज़ें ऐसी बताने वाला हूँ जहाँ से आप बहुत ईजिली इन वीडियोज़ को निकाल सकते हो। अब मैं अगर एग्जाम्पल की यहाँ पर बात करूँ तो मैं सबसे पहले आप लोगों के लिए ये ऐड कर लेता हूँ यहाँ से। तो ये मेरा YouTube channel आप यहाँ पर देखिए और पहली वीडियो मेरी आ गई है, जाकर चेकआउट कर लेना। देखो YouTube पर आप कुछ भी सर्च करते हो ना, सर्च जैसे आप क्या कर सकते हो, जैसे मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर हिल्स है हमारा, हिल्स नेचर अगर मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पर आ गया नेचर, है ना। हिल्स नेचर की वीडियो अगर मैं यहाँ पर कर देता हूँ तो आप ये देखें वीडियोज़ आ गया। अब इन वीडियोज़ को मैं थोड़ा सा बताने वाला हूँ। जैसे ये देखिए इंडिया है, हिमालय, ये सारी वीडियोज़ हैं। अगर आप यहां से वीडियो डाउनलोड करके अपनी वीडियो के अंदर लगा रहे हो तो समझो कि आपको कॉपीराइट आ सकता है अगर इस बंदे ने क्लेम कर दिया तो। ये आपके नसीब भी, अगर इसने नहीं करा तो नहीं आएगा कॉपीराइट। अच्छा, ये तो चीज़ हो गई कि मैंने सिर्फ आपको हिल्स की या फिर नेचर की वीडियोस दिखा रहा हूं। आप अपने हिसाब से किसी भी मूड की जो भी आपको चाहिए मटेरियल आप वो सर्च करो। लेकिन मैं यहां पर एक छोटी सी चीज़ बता रहा हूं, आप थ्री डॉट पर यहां पर क्लिक करें, सर्च फिल्टर में आ जाएं। सर्च फिल्टर में आने के बाद यहां पर आपको सिलेक्ट करना है क्रिएटिव कॉमन्स और इसको अप्लाई कर देना है। अब अप्लाई मैंने करा, अप्लाई करने के बाद जो मेरे सामने अब वीडियोस आ रही हैं ये हमारे पास कॉपीराइट फ्री वीडियोस हैं। ये वीडियोस हैं जो हम अपने वीडियो के अंदर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अब इन वीडियोस पर क्या क्या चीज़ है, ये कोई भी कम्युनिटी फ्री वीडियोस हैं और community free videos in the sense कि आप इसको अपने पास रख सकते हैं, डाउनलोड करके ऐड कर सकते हैं कोई भी पार्ट इसका और वो लगा सकते हैं। ये फ्री है। अगर इसमें कोई भी कॉपीराइट आ जाता है तो यहाँ 90% वीडियोस फ्री होती है। इक्का दुक्का अगर ऐसी होगी जो आपको पॉलिसीज़ के खिलाफ जाने पर बताती है, अदरवाइज आप यहाँ से डाउनलोड करके कोई भी वीडियोस ले सकते हैं। एक तो तरीका ये हो गया। अगर आपको लगता है कि भाई ये भी तरीका सही नहीं है तो कुछ नहीं करना, आपको अपने गूगल पे आ जाना है। गूगल पे आपको सर्च कर लेना है पिक्सल्स, बस इतना सर्च करना है, पहली वेबसाइट आपको मिल जाएगी पिक्सल्स की। जैसे ही आप इसको टैप करेंगे, मैं आपको बताऊं भाई साहब, आज की डेट में अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स इस वेबसाइट को यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि फ्री वीडियोस यहाँ से मिलती है आपको और इन वीडियोस की क्वालिटी भी एक नंबर होती है। और यहाँ पर आप देखो, कुछ भी आप सर्च कर सकते हो, आपको कोई भी फोटो वीडियोस यहाँ पर मिल जाएगी। अब जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, यहाँ पर एक नेचर की वीडियो है और ये वीडियो मैं यहाँ पर आपको प्ले करके दिखाना चाहूँगा। देखो यहाँ पे प्ले भी हो जाएगी और प्ले करने के बाद आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं अपने वीडियोस के अंदर, आप इसको एज अ मटेरियल यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ लिखा हुआ फ्री टू यूज़, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है ना। अब अगर फ्री टू यूज़ आप करना चाहो यहाँ से कर सकते हो। इसमें कोई कोई वीडियो एक दो ऐसी हो सकती है जहां पर आपको कुछ पे करना पड़े, लेकिन मैं यही कहूंगा कि अगर आप इनिशियल स्टेज से शुरू कर रहे हैं, एक यूट्यूबर हैं, तो भैया आप फ्री वाली वीडियोस लो, क्योंकि फ्री वाली वीडियोस को उठा उठाकर आप अच्छे काम पर पहुंच सकते हो। देखिए सब सभी वीडियोस के आगे डाउनलोड का एक ऑप्शन है, जैसे ही आप इसको टैप करोगे, टैप करने के बाद आपको यहाँ पर, अ, ये मांगेगा डोनेशन, लेकिन हमने ख़त्म कर दिया क्योंकि ऊपर हमारी वीडियो हमारी डाउनलोड हो चुकी है। अगर मैं इसको वीडियो को यहाँ टैप करता हूँ डाउनलोड के लिए, तो देखिए ये आ गया, थैंक्स आ गया, और ऊपर ये हमारी वीडियो डाउनलोड हो रही है और ये हमने ओपन करके इसको देखेंगे आप, तो देखिए ये हमारे पास डाउनलोड हो चुकी। अब इसके बाद हमने जो और डाउनलोड करी है वो भी आप थ्री डॉट पर जाकर मैं यहाँ पर देख सकता हूँ, इसका डाउनलोड का लिंक तो है नहीं, हाँ ये रहा डाउनलोड का, देखिए फिर से ये डाउनलोड हो गई। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी वीडियोस, फोटो वगैरह सब यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और इसके नीचे कुछ चीज़ें और भी हैं, जैसे फ्री फोर के स्टॉक वीडियो, आप ये भी ले सकते हैं, वीडियोस के साथ फ़ोटो है, फ्री इमेजेस हैं, है ना, ये सब चीज़ें हैं, आप यहाँ पर ले सकते हैं। पिक्सल लैब एक ऐसी है यहाँ पर जिससे हम एडिट करते हैं, लेकिन ये पिक्सल वेबसाइट है जहाँ पर आप कोई भी मटेरियल फ्री में ले सकते हैं इस वेबसाइट से। ये बहुत बड़े-बड़े क्रिएटर्स यूज़ कर रहे हैं, आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं इन वीडियोस को अपने वीडियो के अंदर, जिससे कि आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं मिलेगा। ये यूट्यूब कम्युनिटी में बहुत सारे क्रिएटर्स हैं जो इसके बारे में ऑलरेडी बता भी चुके हैं, बट मैं पर्सनल आपको इसको, अ, डेमो करके बता रहा हूँ। हर एक चीज़ को मैंने स्टेप बाय स्टेप करके बताया जिससे कि आप अच्छे से समझ जाएं। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो हमें बताइएगा कि आप इस वीडियोस को यूज़ करके, इन वीडियोस को यूज़ करके आपको अभी तक कोई कॉपीराइट आया है या नहीं, ताकि और लोगों को भी पता लगे जो कमेंट्स पढ़ने आए हैं कि भैया इसका फ़ायदा हो रहा है या नहीं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अगला टॉपिक हमें बताइए क्या होना चाहिए। जय हिंद।